हर हर महादेव श्री शिवाय नमस्तुभ्यं। गुरु जी की कथा चल रही है नर्मदा शिव महापुराण कथा। उसमें गुरु जी ने आज एक विशेष पत्र पढ़ा जिससे प्रत्येक शिव भक्त को निरोगी रहने का खास उपाय गुरुजी ने बताया। गुरुजी उस महिला का पत्र पढ़ते हुए कहते हैं, उस महिला ने लिखा था कि मेरे संतान को जो है नेत्र रोग से वह बुरी तरह से परेशान था। कई डॉक्टरों को दिखाया, कई तरह के उपाय करके देखे, परंतु कहीं से लाभ नहीं मिला। परंतु वह महिला कहती है कि मैंने शिव महापुराण में जो गुरुजी ने एक खास उपाय बताया था उसे किया। वह उपाय इस प्रकार से है। गुरुजी उस पत्र में यह लिखा हुआ था कि गुरुजी द्वारा जो उपाय बताया गया है, जो जलाधारी से बहता हुआ जल है, जब हम शिवलिंग में जल समर्पित करते हैं प्रभु का श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जाप करते हुए और निरंतर मन में सच्चे भाव सच्चे मन से पूजन करने के बाद जो जल प्रवाहित होता है उसे हम अपने नेत्रों में, अर्थात नेत्र की जो पलकें होती हैं उसमें से अपने पुत्र को लगाना उस महिला ने आरंभ किया और उसके पश्चात जो है डॉक्टर को दिखाया तो रिपोर्ट बिल्कुल सही आई थी, अर्थात उनका नेत्र रोग पूरी तरह से ठीक हो गया था। आज यह महिला ने विशेष जानकारी दी, गुरुजी को पत्र लिखा था जो गुरुजी ने पढ़ा। तो यही सीख मिलती है कि आप सभी भी नेत्र रोग इत्यादि से परेशान हैं या कोई भी तकलीफ हो, यह शिव नीर, यह शिव जल जो है अमृत के समान है। प्रत्येक व्यक्ति को इसे सिर और नेत्रों पर धारण करना चाहिए। इससे कई रोग दोष इत्यादि से मुक्ति मिलती है। कई तरह से गुरुजी बताते हैं कि यह शिव नीर जो है अमृत के समान है, इसे पान किया जाए तब भी जो है इसका फल विशेष मिलता है। तो प्रत्येक शिव भक्त को यह बात ध्यान रखनी चाहिए, जब शिव मंदिर में जल समर्पित करने जाए तो उसे अपने नेत्रों से लगाएं, अपने मस्तक पर लगाएं। इससे जो है हमारे कई रोग दोष जो है दूर होंगे। नेत्र रोग से कहीं ना कहीं कोई ना कोई किसी न किसी रूप में दुनिया में परेशान ही है। कई तरह के रोग जो है हमें कुछ ना कुछ घेरे रहते हैं, कई तरह के हमारे पैसे खर्च होते हैं। तो यह छोटा सा सरल उपाय करने में कोई बुराई नहीं है। प्रत्येक शिव भक्त मंदिर जाता ही है तो साथ में यह कार्य करे तो परिणाम मिलना निश्चित है। हर हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।